Good morning my dear kids. Today we will revise chapter number 8 that is agriculture. आज हम Agriculture चैप्टर का रिवीजन करेंगे और इससे ही रिलेटेड आपको मैं कुछ क्वेश्चन आंसर दूंगा worksheet के माध्यम से। तो आज बच्चों आप उस worksheet में दिए गए क्वेश्चंस को करना with the help of these key points. ये की पॉइंट्स आपको समझने हैं। लिसन केयरफुली, ध्यान से सुनिएगा। First, these are the key point of agriculture. Chapter agriculture के मेन पॉइंट्स हैं। की पॉइंट्स का क्या मीनिंग होता है? इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, यानी चैप्टर में आपको क्या ध्यान रखना है, क्या याद रखना है आपको, key points, important points. The science that deals with growth of plants and animals. As science, वो साइंस जो जिसमें कि एनिमल्स और प्लांट्स के ग्रोथ के बारे में बात होती है, उनकी प्रोडक्शन के बारे में बात होती है, उसको कहते हैं agriculture. That is called agriculture, जो कि हमारे आपके चैप्टर का नाम है Agriculture. तो अगर आपसे कोई पूछे व्हाट इज Agriculture, आपसे अगर कोई पूछे कि व्हाट इज Agriculture, तो आप आंसर देंगे the science, the science that deals with growth of plants and animals is called agriculture. What is crop? Crop क्या है? Same kind of plants grown in field. एक ही तरह के प्लांट्स जब हम अपने खेत में उगाते हैं इन लार्ज नंबर, जैसे कि वीट, वीट मीन्स गेहूं। अगर आपके खेत में वीट लगा है, गेहूं लगे हैं और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पूरा खेत में आपने वीट लगाया है, तो डैट इज कॉल्ड क्रॉप। उसको फसल कहा जाता है। क्रॉप को हिंदी में कहते हैं फसल, तो wheat crop, right. Next is there are three main types of crops in a country. हमारे देश में मुख्यतः तीन प्रकार की फसल उगाई जाती है सीजन के आधार पे। जो जितने थ्री सीजन है, main season summer, winter, rainy, ये हमारे सीजन है, इम्पोर्टेंट मेन सीजन है समर, रेनी एंड विंटर। तो उसी के अकॉर्डिंग आपके जो है थ्री टाइप्स ऑफ क्रॉप्स हैं। नंबर वन है रबी क्रॉप। रबी क्रॉप जिसको कि विंटर क्रॉप भी कहते हैं क्योंकि ये विंटर सीजन में होती है। This is This grow in winter season. For example wheat, gram, mustard. Wheat means गेहूँ, ग्राम मीन्स चने और मस्टर्ड मतलब सरसों। ये सब सर्दियों में, जो अभी विंटर का मौसम गया है सर्दी का, उसमें आपने देखा होगा कि सभी ने अपने खेतों में गेहूँ, सरसों और चना, पालक ये सब उगाया है। तो ये विंटर क्रॉप्स हैं, विंटर सीजन में होती हैं रबी क्रॉप्स। रबी क्रॉप जिनको विंटर क्रॉप इसलिए कहते हैं क्योंकि ये विंटर में ग्रो होती हैं, विंटर में ही उगाई जाती हैं, इसलिए रबी क्रॉप। रबी क्रॉप के एग्जाम्पल्स हो गए वीट, ग्राम, मस्टर्ड और गन्ना, शुगर केन। नेक्स्ट है खरीफ क्रॉप। खरीफ क्रॉप जो है रेनी सीजन में होती है। किस सीजन में होती है? रेनी, यानी बरसात के सीजन में। और वो कौन सी फसल है जो रेनी सीजन में खेतों में लगाई जाती हैं? कॉटन, रुई, मेज, मक्का, बाजरा, ग्राउंडनट, मूंगफली। तो ये सब रेनी सीजन में होने वाली खरीफ क्रॉप्स हैं। कौन सी क्रॉप्स हैं? खरीफ क्रॉप्स। ध्यान रखिएगा, this is two second type of crop, kharif crop. और तीसरी है जायद क्रॉप्स। कौन सी है? जायद क्रॉप्स, जो कि समर में होती है, गर्मियों में। गर्मियों में हो जो खेतों में फसल उगाते हैं उसको कहते हैं जायद क्रॉप। जायद क्रॉप समर में होती है। एग्जाम्पल्स हैं वाटरमेलन, तरबूज, कुकुम्बर, खीरा, मस्कमेलन, खरबूजा, ठीक है, बोटल गार्ड, लौकी। तो ये सब जो है bitter gourd, bottle gourd, watermelon, cucumber, musk melon, ये सब समर गर्मियों में होने वाले क्रॉप है जिसको जायद क्रॉप कहते हैं। जायद क्रॉप के ये एग्जाम्पल्स हो गए। नंबर एट इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्रॉप रोटेशन, यानी फसलों को एक के बाद दूसरी फसल, दूसरी बाद तीसरी फसल, ऐसे जो हम चेंज करके जो फसल खेतों में उगाते हैं उस उससे हमारा क्या होता है, increase increase fertility of soil, उससे मिट्टी की फर्टिलिटी इंप्रूव होती है, यानी कि उपजाऊ क्षमता बढ़ती है। उपजाऊ क्षमता कहते हैं वो फसल अच्छी होगी, मिट्टी में बहुत अच्छी मिट्टी होगी जिसमें ज़्यादा फसल हो। तो ऐसा क्या कब होता है, जब हम अलग अलग तरह की फसल सीजन के अनुसार उगाते हैं, तो उसको कहते हैं क्रॉप रोटेशन। रोटेशन मतलब चक्र, फसलों का चक्र। नंबर नाइन लास्ट है रियरिंग ऑफ एनिमल्स। रियरिंग मतलब होता है पालना, ध्यान से कि टेक केयर, उनकी फीडिंग का, हेल्थ का ध्यान रखना एनिमल्स का, और उनको रियरिंग मतलब पालना इन लार्ज स्केल, ज़्यादा मात्रा में, जैसे कि डेयरी, जैसे कि कुछ लोग आप आपको पता होगा बच्चों, डेयरी करते हैं। डेयरी में जो है गायें और भैंसें रखी जाती है और दूध का प्रोडक्शन होता है, जहाँ से दूध सप्लाई होता है। डेयरी जो है, डेयरी में मिल्क देने वाले एनिमल्स को पाला जाता है और इस तरह इसको कहा जाता है एनिमल हस्बेंड्री। क्या कहा जाता है? एनिमल हस्बेंड्री। ऐसे ही मुर्गी पालन, हैन मुर्गियों को पालते हैं और जिनसे जो एग देती हैं तो एग को सप्लाई करते हैं, तो एग हो गया, मिल्क हो गया, ये सब जो है इनके लिए जो एनिमल्स को पालते हैं उसको कहा जाता है एनिमल हस्बेंड्री, राइट। तो ये सब मेन पॉइंट थे लेसन नंबर एट के। अब मैं आपको कुछ क्वेश्चन दे रहा हूँ, worksheet आपको मिल रही है, ये आपको प्लेन पेज पर या लाइन वाले पेज पर आपको बच्चों केवल आंसर आंसर लिखने हैं, वन वर्ड आंसर है इसमें। क्या है? वन वर्ड आंसर, एक शब्द के आंसर आपको देने हैं, क्वेश्चन नहीं लिखना है। मैं रिपीट कर रहा हूँ बच्चों, क्वेश्चन नहीं लिखना है, केवल क्वेश्चन का नंबर लिखना है one two three four five six, और उसमें सीधा आंसर लिखना है आपको वन वर्ड में। जैसे कि same kind of crop grown in field in large number, जो मैंने अभी अभी आपने स-, आपको समझाया है कि एक ही तरह की प्लांट्स जैसे कि वीट हम ग्रो करते हैं खेतों में, एक ही तरह के प्लांट्स ग्रो करते हैं, तो उसको क्या कहा जाता है। ये आप की पॉइंट से आपको हेल्प मिलेगी और की पॉइंट से इनके आंसर आपको लिखने हैं। तो ये फर्स्ट हो गया same kind of plant grown in field. दूसरा है रबी क्रॉप किस सीजन में हो, उसका सीजन का नाम लिखना है यहाँ पर। खरीफ क्रॉप किस सीजन में होती है, सीजन का नाम लिखिए। जायद क्रॉप कौन से सीजन में है, यहाँ पर नाम लिखिएगा। Example of rabi crop, rabi crop में मैंने एग्जाम्पल दिए थे, आपने अभी अभी पढ़े हैं, उसका कोई भी एक एग्जाम्पल आपको देना है, ठीक है। नेक्स्ट है वाटरमेलन, तरबूज, किस कौन सी टाइप की क्रॉप है, कि कौन से टाइप की क्रॉप में आता है एग्जाम्पल में वाटरमेलन। ऐसे ही खरीफ क्रॉप के एग्जाम्पल बताने हैं आपको, कोई भी एक example, one example of kharif crop. Kharif crop आप कब होती है? रेनी में, बरसात में खरीफ क्रॉप। कोई भी one example. Rearing of animal, animals को पालना इन लार्ज स्केल, उसको क्या कहा जाता है, ये आपको लिखना है, ठीक है। तो ये एट क्वेश्चंस हैं, इनके आंसर वन वर्ड आंसर लिखेगा। नेक्स्ट है ये पिक्चर देख करके इनके नाम लिखेगा, फिल इन द ब्लैंक्स। ये रिक्त स्थान आपको भरने हैं, ये पिक्चर पहचानिए और इसका नाम यहाँ पर लिखना है, ठीक है। और अब चलो नेक्स्ट, ये पिक्चर्स भी पहचान लेना। वीट प्लांट है, ये किस सीजन में ग्रो होती है, सीजन का नाम लिखना है आपको, ठीक है मैम। तो ये जो है आप मैंगो है, मैंगो का प्लांट आपने पहचान लिया होगा, ये मैंगो है, ये किस सीजन में होता है, यहाँ सीजन का नाम लिख देना है, ठीक है बच्चों। तो इस तरह आप ये worksheet पूरा कीजिए। अगर बच्चों आपको कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे फ़ोन ज़रूर कीजिए। और worksheet के जो मैंने क्वेश्चन आपको दिए हैं लाइनिंग पेज पर केवल आंसर आंसर लिख करके मुझे व्हाट्सअप कर दीजिए। Thank you and have a nice day.